So guys welcome back to the channel. So guys आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ direct admission 22 2023 के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में जो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ। इस वीडियो में आपको ये पता चलेगा कि भाई जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, जस्ट लाइक हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, हमारे जो कॉलेजेस हैं, वो कितना सीरियस लेते हैं हमारे एग्जाम्स को, उन्हें कितनी परवाह है Students की। तो गाइस वीडियो पूरा एंड तक देखना और इस वीडियो को आप डेफिनेटली डेफिनेटली अपने Friends के साथ शेयर करना और उन सबकी भी जो है आंखें खुलें कि भाई कितनी सीरियसली जो है हमारे यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस एग्जाम्स कंडक्ट करते हैं। और इस वीडियो में जो भी मैं आपको बात बताने वाला हूं उसके ऊपर आप भी सोचो और आपका जो भी पर्सनल व्यू है वो डेफिनेटली कमेंट करना। सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट थिंग आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। जैसे कल मैंने आपको बताया था कि भाई कल हमारा लास्ट डे था DSE कंसल्टेंसी को लेकर, जो भी हमारे प्रोफेशनल प्लान, एडवांस प्लान और बेसिक प्लान है, तो आप सबके हाई डिमांड को देखकर इस हिसाब से आप लोगों ने बाय किए, इस हिसाब से आपने आपकी सीट्स बुक की, उसको देखते हुए ये जो डेट है ये एक्सटेंड कर दी गई है। तो यानी कि कल तक जो है आप बाय कर सकते हो इसी सेम प्राइस में, और इसके बाद जो है इसकी जो प्राइस है वो अपडेट हो जाएगी। तो गाइस अगर अभी तक ये जो है Students की हाई डिमांड के ऊपर जो है इसको हमने एक्सटेंड किया हुआ है, आप स्क्रीनशॉट्स देख सकते हो किस हिसाब से Students ने बाई किया है प्लान। तो ओवरऑल अगर अभी तक आपने बाई नहीं किया, आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहते हो, तो अभी जाकर आप आपकी सीट बुक कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बेसिक प्लान में आपको कॉलेज लिस्ट मिलती है जो कि आपके एग्रीगेट परसेंटेज, कास्ट, कैटेगरी और लोकेशन के अकॉर्डिंग होती है। प्रोफेशनल प्लान में आपको लाइव कंसल्टेंसी मिलती है और कॉलेज लिस्ट मिलती है, और एडवांस प्लान में हम आपके ऑप्शन फॉर्म, कंसल्टेंसी और कॉलेज लिस्ट प्रोवाइड करते हैं। तो ये आपके पास लास्ट अपॉर्चुनिटी है। इसके बाद जब आप सीट बुक करोगे तो आप अपडेटेड प्राइस में जो है बुक कर रहे होगे। सो ओवरऑल इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करो, प्लान लो, आपको हमारी टीम व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर देगी, इनवॉइस आपको इंस्टेंटली आपको मेल आईडी पर मिल जाएगा। और most important thing, DS related सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएंगे और फिर आपको यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट पर भी मिल जाएंगे। सो गाइस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, अभी जाकर आप आपकी सीट बुक करो। सो इस coming back to the topic, भाई जैसे आप सबको पता है कि भाई dse admission schedule जो है अब तक डिक्लेयर हो जाना चाहिए था, एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो जानी चाहिए थी, जो कि अब तक हुआ नहीं है। अगर हम डिप्लोमा का कंपेयर करते हैं तो डिप्लोमा का स्टार्ट होकर अब एंड होने आ चुका है। कैप राउंड थ्री का अब जो है जल्दी जो इनका रिजल्ट डिक्लेयर होकर फाइनल जो है डिप्लोमा का सारा एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, जो कि अपने ऑन टाइम प्रॉपर वे से चल रहा है डिप्लोमा का। बट वहीं अगर हम engineering की बात करते हैं तो engineering का बहुत डिले है। कल मैंने आपको जो है दो पॉसिबिलिटीज़ बताई थी। पहली पॉसिबिलिटी ये थी कि MSBT re-exam result declare होने के 10-15 दिन बाद जो है dse admission process start होगा। तो यहाँ पे जो 10-15 दिन का जो मैंने आपको बताया था वो क्या था, वो है अक्टूबर का एंड।
और दूसरा जो पॉसिबिलिटी मैंने आपको बताया था वो ये था कि अभी जो है सी ई टी सेल के वेबसाइट पे हमें dse का जो है टैब दिखने लग गया है, साइट राइट now जो है अपडेट के अंदर है। तो अगर पहले डिक्लेयर हो जाता है शेड्यूल तो ये सबसे बेस्ट होगा। क्यों? क्योंकि आप सभी को जो है टाइम मिल जाएगा, क्योंकि अगर अक्टूबर के एंड में स्टार्ट होगा तो दिसंबर के एंड तक तो फिनिश होगा, क्योंकि मिनिमम 45 डेज तो पूरा जो है dse admission process चलता ही है। तो दिसंबर के एंड तक जो है पूरा कंप्लीट होगा, तो फिर आपको टाइम कब मिलेगा, आप कितना पढ़ाई कर लोगे और कितने अच्छे मार्क्स जो है आप ले आओगे dse के अंदर। तो पॉइंट यहाँ पे था टाइम को लेकर। अब यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आती है वो ये है कि अगर अभी शेड्यूल डिक्लेयर हो जाता है तो ये बहुत बेनिफिशियल होगा, आप सभी को जो है सफिशिएंट टाइम मिल जाएगा स्टडी के लिए भी, और जो एडमिशन प्रोसेस है वो भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगी। ओवरऑल जो मेजोरिटी ऑफ बच्चे हैं जो पास हो चुके हैं उनके साथ तो जो है ये प्रॉपर वे से जो है कोई सॉल्यूशन तो नहीं है कि अगर हम फर्स्ट वाली प्रोबेबिलिटी को देखते हैं कि RE-EXAM के बाद रिजल्ट डिक्लेयर होगा, सारी थिंग्स होंगी, ये सब कुछ लेकर। अब यहाँ पे एक बहुत सिंपल क्वेश्चन ये आता है कि एक क्लास के अंदर अगर 100 बच्चे हैं तो उन 100 में से जो है लगभग लगभग 80 से 90 जो बच्चे होते हैं वो पास होते ही होते हैं, 10 बच्चे ही ऐसे होंगे जो फेल होते हैं। तो ओवरऑल जहां मेजोरिटी ऑफ बच्चे पास हो चुके हैं वहां सिर्फ कुछ बच्चों के लिए जो है जो एग्ज़ाम है RE-EXAM कंडक्ट हो रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो RE-EXAM का रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद आएगा जो कि अपने आप में बहुत डिले है। तो जो अधिकतर बच्चे पास हो गए जो मेजोरिटी ऑफ, तो उनका तो ओवरऑल टाइम जा रहा है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले चीज़ थी MSBT RE-EXAM जो मैंने आपको बता दी। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन ये आता है कि भाई क्या ये सही है कि भाई जहाँ पर मेजोरिटी ऑफ 80 टू 95% बच्चे पास हो गए हैं तो उनका जो है शेड्यूल अगर पहले डिक्लेयर हो जाए या फिर कुछ इस हिसाब से जो है शेड्यूल बनाया जाए कि जिससे dse admission का जो टाइम है, जो प्रोसेस है, वो भी जो है स्टूडेंट के लिए आइडियल हो, टाइम बचे और मेजोरिटी ऑफ जितने भी स्टूडेंट हैं उनका बेनिफिट हो। जैसे कि आप सबको पता है कि भाई जो सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी है, तो इन शॉर्ट यहाँ पर जो बीच में डिसाइड हुआ था कि जो मेजोरिटी ऑफ Students हैं उन सबको पास किया जाएगा by using combined passing. Combined passing के थ्रू जो है जो Students हैं उनको पास किया जाएगा। लेकिन जब वापस अभी जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ तो उसमें जो है जो पेपर्स चेकिंग हुई वो बिल्कुल भी करेक्ट वे से हुए नहीं, मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट जो है उसमें फेल हो गए थे। तो अब पॉइंट यहाँ पे है कि स्टूडेंट जो है वो डिमांड कर रहे हैं कि फिर से जो है RE-EXAM जो है कंडक्ट की जाए। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, जिन Students का ATKT लग चुका है तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट जो फाइनल ईयर में हैं उन सब के लिए जो है प्रॉब्लम ये है कि वो अभी किसी दूसरी कॉलेज में या वो अपने आगे की हायर स्टडीज़ के लिए जो है वो एडमिशन ले नहीं सकते। तो यहाँ पर जो पेपर चेकिंग हुई वहाँ पे कितना बड़ा मतलब एक तरीके से देख सकते हो कि स्टूडेंट के साथ जो है एक गेम खेला गया है। तो अब यहाँ पर जो स्टूडेंट हैं वो कल जो है पुणे यूनिवर्सिटी के सामने जो है प्रोटेस्ट करने वाले हैं, आप भी वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पर अब जो है स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं RE-EXAM के लिए। तो ओवरऑल हमें यहाँ पे क्या देखने पता चलता है कि भाई जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो कितना जो है Students के एग्जाम को लेकर कितना सीरियसली होते हैं। तो यानी कि प्रॉपर वे से Students के पेपर चेक नहीं किए गए। तो हमें यहाँ पर भी देखने पता चलता है कि भाई फिर से जो है अभी RE-EXAM होगी, स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो अपने आप में जो है ये पूरा जो है एक जो एग्जाम का जो शेड्यूल है वो फिर से जो है नया आएगा, स्टूडेंट फिर से RE-EXAM देंगे, फिर रिजल्ट declare होगा। यहाँ पे ओवरऑल जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, इंस्टीट्यूट हैं, उन्हें जो है Students के एग्जाम प्रॉपर वे से जो है कंडक्ट करने चाहिए, प्रॉपर वे से जो है टाइम टेबल जो है डिक्लेयर करना चाहिए और प्रॉपर वे से जो है रिजल्ट declare करे, एग्जाम पेपर चेक करे, सो that एक ही बार में जो है सारा प्रोसेस सही से हो। ऐसे जो है तीन बार एग्जाम को कंडक्ट करना पड़े, चार बार रिजल्ट declare करो, ये सारी चीज़ें ना हो। तो गाइस आपका जो भी वैल्यूएबल फीडबैक है वो आप कमेंट कर सकते हो, इन सबको देखते हुए आपको क्या लगता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जहां तक बात है dse schedule और dse admission के, वो सारे अपडेट्स आपको Tour2Tech पे मिलते रहेंगे। तो ये दो मेजर थिंग्स थी, आपको पता चल चुका होगा कि अभी तक जो है dse admission start क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि FE का जब तक रिजल्ट लगेगा नहीं तब तक जो है सेकेंड ईयर में कितने बच्चे होंगे, कितने वाईडी हुए, इसका जो पूरा कैलकुलेशन है, जो सीट मैट्रिक्स बनती है वो बना नहीं सकते कॉलेजेस वाले। तो ओवरऑल FE का रिजल्ट लगना इंपॉर्टेंट है, MSBT का रिजल्ट प्रॉपरली सारे Students का आना इंपॉर्टेंट है, तब जाकर जो है dse admission process start होगी। तो गाइस जैसे ही schedule declare होता है, जैसे एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होता है, उसके सारे अपडेट्स आपको Tour2Tech पर मिल रहे होंगे। तो आपको करना क्या है, बस चैनल को Subscribe करना है, बेल आइकन दबाना है, यहाँ पर ही आपको जो है सब कुछ मिल जाएगा। ऑप्शन फॉर्म कैसे फिल करते हैं, सीट मैट्रिक्स क्या है, provisional merit list, final merit list, सारे अपडेट्स आपको यहाँ पर ही मिल जाएंगे। सो गाइस ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। DSE Consultancy Form की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, अगर अभी तक आपने सीट बुक नहीं की है तो अभी जाकर आप कर सकते हो। So guys thank you watching this video. Video पसंद आई तो अपने सारे Friends के साथ शेयर करो, चैनल पर नहीं हो तो Subscribe करो और एक लाइक ठोक दो। So guys thank you watching this video. मिलते हैं न्यू टॉपिक पर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।